आज के वक्त में महंगाई इतनी ज़्यादा हो गई है कि हमें अगर कुछ स्मार्ट हैक ना पता हो तो हम हमारी गलतियों की वजह से ही बहुत सारा खर्चा बढ़ा देते हैं। तो क्यों ना पता हो हमें कुछ ऐसे स्मार्ट टिप जिससे हम बहुत सारे पैसे घर में ही बचा सकें। तो पहला टिप है मेरा सिलेंडर को लेके। तो जब हम सिलेंडर यूज़ करते हैं, जब मार्केट से हम इसे नया लाते हैं तो आप देखे होंगे इस पर इस तरीके का सील लगा होता है। हमारे घर में अगर कोई हेल्पर ना हो या ऐसा कोई इंसान अवेलेबल ना हो जो हमें इस सील को खोल कर दे पाए, तब हम खुद लेडीज़ इस सील को खोल सकते हैं। सिंपल सा तरीका मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, वो भी चम्मच की मदद से। तो हमने हल्के से धागे को इस तरीके से खींचना है, इसका जहाँ ढक्कन लगा रहता है, और आप देखेंगे यहाँ पर हमने इस चम्मच को अटका देना है। इस चम्मच से अटकाने से क्या होगा कि जब आप इसे इस तरीके से खोलेंगे तो ये इजीली बाहर निकल आने वाला है। तो ये बड़ा ही सिंपल तरीका है आपका सिलेंडर का सील को खोलने का। तो अगर आप भी प्रॉब्लम फेस करते हैं इस सील को खोलने में और वापस लगाने में, तो आप स्पून का हेल्प लीजिए। हल्के हाथ से आपने धागा खींचना है और ये वापस लग भी जाएगा। थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, पर ये बहुत छोटा सा टिप है पर आपके काम आएगा। अगला यूज़फुल हैक है मेरा हलवे को लेके। तो जब हम हलवा बनाते हैं, स्पेशल सूजी का हलवा या आटे का हलवा, तो उसमें एक प्रॉब्लम आती है कि हलवा जब हम भून लेते हैं, भूनने के बाद हम क्या करते हैं, इस कंटेनर में से कढ़ाई या जो भी हमने बर्तन लिया है इसमें से हम ये ड्राई रोस्ट किया हुआ हलवा बाहर निकाल लेते हैं और इसके बाद में इसमें पानी और चीनी मिलाते हैं। इसकी वजह से क्या होता है, हमारे बर्तन भी गंदे होते हैं और बर्तन काफ़ी गर्म होता है तो हाथों में भी गर्म चेटने का काफ़ी डर रहता है। तो आप अलग से एक बर्तन लीजिए और आप उसमें जितना भी सूजी लिए हैं उसका डबल क्वांटिटी में पानी लीजिएगा। तो यहाँ हमने डायरेक्टली पानी को बॉईल करना है और जो भी ड्राई फ्रूट्स आप खाना पसंद करते हैं वो आप इसमें डाल दीजिएगा और स्वाद अनुसार अपनी चीनी लेना है और एक अच्छा सा बॉईल ले लेना है। यानी कि जो हम पानी मिलाने वाले हैं कढ़ाई में तैयार करने वाले हैं वो हमने अलग से तपेली में तैयार करके रख लेना है। इससे आपको फ़ायदा होने वाला है कि आपका अलग से कोई बर्तन नहीं गंदा होगा। जैसे कि दो से तीन प्लेट गंदी होती है जब हम हलवा बनाते हैं, क्योंकि बार बार इधर उधर हम इस बर्तन में ट्रांसफ़र करेंगे तो हमारा ही काम बढ़ने वाला है। तो क्यों ना छोटे छोटा हैक अप्लाई किए जाए जिससे बर्तनों का जो डिश वॉश खर्च होने का खर्चा होता है वो कम किया जा सके। तो अब देखिए मैंने सिर्फ एक तपेली में पानी बॉईल किया और जो हमारा हलवा है वो लगभग बनके तैयार हो चुका है। तो हमने बढ़िया से इसे चलाते जाना है। जब अच्छे से कॉर्नर छोड़ने लग जाए तो एक स्पून घी मिला के इसे तैयार कर लेना है। तो है ना स्मार्ट सा और बिल्कुल ही सिंपल सा तरीका हलवा बनाने का। बहुत सारी की कंप्लेन होती है कि हलवे में नोट आ जाते हैं या लम्स पड़ जाते हैं। अगर इस तरह की प्रॉब्लम आप भी फेस करते हैं तो ये वाला यूज़फुल टिप आप अप्लाई कीजिए और हलवा बिल्कुल दानेदार बनके तैयार होने वाला है। अगला यूज़फुल हैक है मेरा हरी मिर्ची को लेके। तो जब हम हरी मिर्ची मार्केट से लेकर आते हैं तो हमें कुछ इस तरह के प्लास्टिक बैग में दी जाती है।
अगर हम इसे प्लास्टिक बैग में ही छोड़ देते हैं और जब यूज़ करें तभी निकालें तो आप देखिए होंगे मिर्ची जो होती है ना वो बहुत जल्दी सड़ने लग जाती है। अगर एक दो भी ख़राब होगी तो धीरे धीरे बहुत सारी हरी मिर्ची को ख़राब कर देने वाली है। तो इसके लिए मैं एक छोटा सा टिप आपके साथ शेयर करने वाली हूँ जो आपकी बचत करने वाला है। तो आप जितना भी हरी मिर्ची लाया है पहले तो उसका डंठल निकाल लीजिएगा और इसे अच्छे से एक दो पानी से वॉश कर लीजिएगा। आप ये एक दिन काम कीजिएगा और हफ्ते दो हफ्ते के लिए आप झंझट फ्री हो जाएंगे, क्योंकि एक दिन का काम आपका बहुत सारा टाइम बचा देने वाला है। जो काम आप रोज़ पाँच पाँच मिनट वेस्ट करते हैं टाइम को, उसको आपने थोड़ा सा टाइम देना है और एक ही दिन में ये करके रख लेना है। तो अपने कपड़े पे बढ़िया से इसे फैला देना है और अच्छे से इसका पानी सुखा लेना है। आप दूसरे कपड़े से वाइप भी इसे कर सकते हैं। जब इसका पानी बढ़िया से सूख जाएगा तब आप इसे दूसरे कंटेनर में आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर एक प्लास्टिक के कंटेनर में ट्रांसफ़र करने वाली हूँ। तो इसमें भी दिक्कत होती है, अगर मिर्ची में थोड़ा बहुत भी नमी रह गया है तो पूरी मिर्ची ख़राब हो जाने वाली है, लॉन्ग टाइम तक स्टोर नहीं कर पाएंगे। इस तरीके का जालीदार टोकनी है तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि हवा एयर आस पास होती रहेगी तो इसमें मिर्ची नहीं ख़राब होती। पर इस तरीके के प्लास्टिक कंटेनर में जब हम हरी मिर्ची रखते हैं तो एक अच्छा सा जुगाड़ आपको बता रही हूँ। आपके घर में इस तरीके के रफ रजिस्टर के पेपर हो, न्यूज़पेपर हो या टिश्यू पेपर हो, कोई सा भी पेपर है उसे आपने पहले बॉटम में इस तरीके से लगा लेना है। इससे अगर हरी मिर्ची में थोड़ा बहुत भी मॉइस्चर होगा तो वो ये पेपर सोख लेगा। और ध्यान रखिएगा कोई सी भी सड़ी मिर्ची या कटी हुई मिर्ची हमने नहीं स्टोर करनी है लॉन्ग टाइम के लिए। आप देखिए जैसे ही मैंने इसमें पेपर लगाया है, बूंद से भी कम जो पानी होता है हरी मिर्ची में वो इस पेपर पर लग गया है। तो ये बहुत छोटी बूंद है पानी की, पर इसी की वजह से ना हमारी मिर्ची लॉन्ग टाइम नहीं चल पाती है। तो ये छोटा सा हैक आपने अप्लाई करना है। इसके बाद में आप हरी मिर्ची को एक महीने के आसपास स्टोर करके रख सकते हैं। तो छोटा सा जुगाड़ है पर आपके बहुत काम आने वाले हैं। रोज़ का जो झंझट होता है हरी मिर्ची का वो ख़त्म हो जाने वाला है। अगला यूज़फुल हैक है मेरा दाल को लेके। तो जब हम दाल बनाते हैं तो अक्सर हम देखते हैं कि दाल में कुछ इस तरीके का फॉर्म या झाग बनके रेडी होता है। ये है यूरिक एसिड। इसे हम चम्मच चम्मच अपने बच्चों को खिला रहे हैं। तो जब भी आप दाल बनाते हैं ध्यान रखिएगा कि इस तरह के खुले बर्तन में बनाएं और इसका जितना भी ये झाग निकलता है हमने इसे निकाल के फेंक देना है। आप इसे बड़े स्पून से निकालें या छोटे स्पून से निकालें, पर इसे ज़रूर फेंकना है। अगला यूज़फुल हैक है मेरा आटे को लेके। तो काफ़ी कबार हमारे साथ ऐसा होता है कि हम लेडीज़ों को काम करते वक्त छोटी मोटी चोट लग जाती है या छोटे मोटे कट हमारे हाथ में लग जाते हैं। इसकी वजह से क्या होता है कि हम आटा नहीं लगा पाते हैं। रोटी हमारे घर में डेली बनती है तो हम आटा लगाएं कैसे? तो मैं एक छोटा सा ट्रिक आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। जैसे कि मैंने यहाँ नमक स्वाद अनुसार ऐड कर लिया है, आप जो भी खाना पसंद करते हैं वो ऐड कीजिएगा। और हम बिना हाथों का यूज़ करें ना आटा लगाने वाले हैं। तो यहाँ मैं यूज़ करने वाली हूँ बेलन का। तो बेलन एक ऐसी चीज़ है जो हम सिर्फ रोटी के लिए यूज़ करते हैं, तो मैंने वही चीज़ यूज़ करी है जो इजीली किचन में अवेलेबल है और आपके लिए आपके लिए भी आसान हो। तो हमने यहाँ पे थोड़ा थोड़ा पानी मिलाते जाना है, बहुत ज़्यादा एकदम से पानी नहीं डाल देना है। जैसे हम नॉर्मल प्रोसेस से आटा गूंथते हैं वैसे ही हमने थोड़ा थोड़ा पानी मिलाते जाना है और इस बेलन को चलाते जाना है। आप देखेंगे कि धीरे धीरे इसमें लम्स बनना स्टार्ट हो जाते हैं। तो आपने जब एक बार पानी डाल लिया है उसके बाद में आपने हल्का हल्का पानी का छिड़काव करना है। जैसे हम पेड़ पौधों में छिड़काव करते हैं ना पानी का, बिल्कुल ऐसे ही हमने हल्का हल्का छींटे लगाते जाना है और आटे को गूँथ लेना है। अब आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप आटा सख्त गूँथते हैं या नरम गूँथते हैं, पर आप जैसा भी चाहें वैसा आटा एक बेलन की मदद से आराम से गूंथ सकते हैं। तो मैंने यहाँ वीडियो को कहीं से भी स्किप नहीं किया है और आप देख सकते हैं मैं हल्का हल्का पानी इस पर छींटते जा रही हूँ और ये आटा गूँथ के रेडी हो गया है। तो हमने बस इसी तरीके से हल्का हल्का पानी ऐड करते जाना है और आपके हाथों में किसी तरीके का भी कट लगा हो या हल्की फुल्की इंजरी हो जाती है तब आपने ये वाला टिप ट्राई करना है। जब आपके घर में कोई ऐसा फैमिली मेम्बर नहीं हो जो किचन में आपकी हेल्प करे कि वो आटा सान के आपको दे, तब ये छोटा सा हैक आप अप्लाई कीजिए और आपका जो आटा है ना वो बनके रेडी हो जाएगा। तो हम यहाँ थोड़ा सा ऑयल हमारे हाथ में लेंगे, जो भी फूड ऑयल हम खाना पसंद करते हैं, और उसके बाद में आटे को अच्छे से मल लेंगे। तो यहाँ थोड़ा सा हाथों की हमने यूज़ करना होगा, बहुत ज़्यादा नहीं, बस इस आटे को अच्छे से तेल से कोटिंग करने के लिए। इसके बाद में आप इसे रेस्ट करने के लिए छोड़ दीजिए। पंद्रह मिनट बाद आप आराम से इसे रोटी बनाइए। रोटियां नरम और फूली फूली बनके रेडी होने वाली है। छोटा सा ट्रिक है पर काम आता है। अगला यूज़फुल हैक है मेरा दूध को लेके। तो जब दूध या कुछ भी हम ऐसा बॉईल करते हैं, मान लीजिए कुकर में कुछ बॉईल कर रहे हैं, रोटी बना रहे हैं, तो गैस के बर्नर का बिल्कुल आप ध्यान रखिएगा कि जितना हमारा बड़ा बर्तन लिया है हमने, बर्नर की जो फ्लेम है वो उससे थोड़ी कम रहे। ऐसा ना हो कि वो तपेली से बाहर चले जाए। जैसे मैं दूध की तपेली आपको दिखा रही हूँ, यहाँ पर जो बर्नर की स्पीड है या गैस की स्पीड है वो आप देख सकते हैं वो काफ़ी ज़्यादा है, मतलब साइड में से जो बर्नर की गैस है वो ज़्यादा निकल रही है। तो इसका हमने ध्यान रखना है और बर्नर की जो स्पीड है वो सिर्फ इतनी करनी है कि हमारा दूध बॉयल हो, इससे ज़्यादा हमने नहीं करना है। छोटे छोटे से हैक हैं पर ये आपकी बचत को काफ़ी बढ़ा देने वाले हैं। जब आप आखिरी में इसे डेली यूज़ करते हुए महसूस करेंगे कि आपके घर का काफ़ी सारा जो पैसा वेस्ट हो जाता था वो बच जाने वाले हैं। अगला यूज़फुल हैक है मेरा नारियल को लेके। तो जब हमारे घर में गीला नारियल या पानी वाला नारियल ना हो तो आप खोपरे बोले का यूज़ कर सकते हैं कच्चा नारियल बनाने के लिए। तो आपको ऐसा लग रहा होगा ये कैसे हो सकता है, चलिए हमें बताती हूँ सूखे नारियल से हम कच्चा नारियल कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तो हमने नारियल कट कर लेना है और उसके बाद में खौलता हुआ पानी इसमें ऐड कर देना है और दो घंटे के लिए आप इसे छोड़ दीजिएगा। दो घंटे के बाद आप इसे देखेंगे कि इसमें जो कच्चा नारियल है वो बनके रेडी हो जाने वाला है। तो आप इसे मिक्सर में पीसिए, आप देखेंगे कि इसमें से कच्चे नारियल वाला दूध भी निकल जाता है। तो ये छोटा सा हैक आपको तब काम आएगा जब आपके पास पानी वाला कच्चा नारियल नहीं हो और आपको चटनी बनानी हो नारियल की, तो आप सूखे नारियल से भी आराम से चटनी बना सकते हैं। बस आपने इसे खोलते हुए पानी में दो घंटे के लिए डिप करके छोड़ देना है, तो आपका कच्चा नारियल बनके रेडी है। छोटा सा ट्रिक है पर घर में ये काम आता है। आप इन छोटी छोटी बचत को करना सीख जाते हैं तो आप घर के खर्चे को कम कर सकते हैं। तो इस तरीके के छोटे छोटे स्मार्ट हैक हमें पता होने चाहिए। इन कामों को लेकर हम कभी कभी बहुत ज़्यादा उलझ जाते हैं और गलती में हम हमारे हाथों से खर्चा बढ़ा लेते हैं। तो ये छोटे छोटे हैक आप अपनाइए अपनी लाइफ में और अपनी लाइफ को आसान बनाइए। बहुत सारी यूज़फुल टिप और ट्रिक है मेरे चैनल पे, तो उन वीडियोस को आप ज़रूर वॉच कीजिएगा, आपकी लाइफ को आसान बनाने वाले हैं। तो आज की वीडियो आपको कैसा लगा है कमेंट कीजिएगा। वीडियो यूज़फुल है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसी यूज़फुल वीडियो मैं आपके लिए लेकर आती रहती हूँ जो आपकी लाइफ की प्रॉब्लम को सॉल्व करने वाली हैं। तो आज को वीडियो देखने के लिए आपका बहुत सारा धन्यवाद।